नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil engineering support. दोस्तों, घर बनवाने की सोच रहे हैं तो बिना लोहे के sariya का घर जो है वो कल्पना करना भी मुश्किल है। लोहे का छड़ इतना इंपॉर्टेंट है कि इसको अगर घर से हटा दिया जाए तो घर हमारा बन ही नहीं सकता है। दोस्तों, आज इस छोटे से वीडियो में चूंकि आपका समय बहुत ही कीमती है, चलिए बता देते हैं कि लोहे के छड़ अभी के दिन में क्या रेट बिकता है, एक छड़ का क्या वजन होता है, एक बंडल में कितने छड़ होते हैं, पूरे बंडल का क्या वजन होता है, कितना कीमत में एक बंडल छड़ मिलता है। मतलब कि इस वीडियो को देख लिए, चाहे आप ठेकेदार हो, चाहे आप घर बना रहे हो, चाहे आपको घर बनवाना हो, चाहे आप एक सिविल इंजीनियरिंग के छात्र हो, जो फ्रेशर इंजीनियर है उनको भी ये वीडियो पूरा देखना चाहिए ताकि पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए और आप जहां भी साइट पे जाएं आपको कोई दिक्कत ना रहे। दोस्तों, आज मैं आपको 16 mm लोहे के सरिये का हर एक डिटेल विथ रेट के साथ देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, sariya का रेट निकालने से पहले sariya जो है वो वजन से बिकता है, ठीक है। तो सबसे पहले इसका वजन निकाल लेते हैं। तो इसका वजन निकालने का एक फॉर्मूला है, आप लोग अगर इंजीनियर है तो आपको याद ही होगा, डी स्क्वायर बट्टे वन सिक्सटी टू। डी बोले तो डाया, मतलब हमारा sariya कितना मोटा है उसको स्क्वायर करना है। तो हमारा sariya जो है वो 16 mm का था, तो 16 गुन्ने सोलह बट्टे एक सौ बासठ, तो ये हमारा निकल जाएगा कितना, एक मीटर का वजन निकल जाएगा, जो कि आया है one point five eight zero K G, मतलब एक किलो पाँच सौ अस्सी ग्राम। एक मीटर अगर छड़ को हम 16 mm का छड़ को एक मीटर काट के तौलेंगे तो हमारा सही अगर छड़ होगा, नकली की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, इससे आप नकली असली की जांच भी कर सकते हैं, तो वो एक किलो पाँच सौ अस्सी ग्राम का होना चाहिए। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि पूरे छड़ का लंबाई 12 मीटर होता है, नहीं भी है तो जान लीजिए, एक छड़ का लंबाई जो है वो 12 मीटर होता है। बहुत से लोग फीट में घर बनवाते हैं या फिर फीट में ही कैलकुलेशन करते हैं, उनके लिए बता दूं कि एक छड़ का पूरा लंबाई उनचालीस पॉइंट सिक्स फीट का होता है, मतलब कि साढ़े उनचालीस फीट का एक रॉड आता है, चाहे वो किसी भी जो है वो डाया का हो। मैं आपको एक मीटर का तो निकाल दिया था, लेकिन हमारा पूरा रॉड कितना है, 12 मीटर का है। तो चलिए, पूरे छड़ का लंबाई हमारा 12 मीटर है, तो पूरे छड़ का वजन हो जाएगा 18 किलो कैसे आ रहा है आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, मैंने गुना किया है, 18 किलो 960 kg का आ जाएगा। एक छड़ का वजन 18 किलो 960 ग्राम आया। दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि एक बंडल में, पूरे बंडल का भी हिसाब जोड़ लेते हैं, उसके बाद रेट आपको बताते चले जाएंगे। दोस्तों एक बंडल में 16 mm का तीन sariya को पैक किया जाता है, मतलब बांधा जाता है। तो पूरे बंडल का हिसाब से हमारा वजन कितना हो जाएगा, छप्पन किलो आठ सौ अट्ठासी ग्राम। ठीक है, पूरे बंडल यानी कि तीन सरिये का वजन हो जाएगा 16 mm का छप्पन किलो आठ सौ अट्ठासी ग्राम हो जाएगा। अब चलिए रेट जान लेते हैं, चूंकि हम लोगों ने वजन देख लिया है, एक मीटर कितना होगा, पूरा छड़ का वजन कितना होगा और पूरे बंडल का वजन कितना होगा, ये मैंने आपको बता दिया है। अब चलिए रेट जान लेते हैं। दोस्तों अभी जिस एरिए में मैं रहता हूँ वहाँ पे जो है वो पचपन रुपये का रेट चल रहा है, अभी पचपन रुपये का रेट चल रहा है। तो अगर हम एक छड़ खरीदने जाएंगे पचपन रुपये के हिसाब से तो हो जाएगा हमारा 18 किलो 960 ग्राम को पचपन से गुना करते हैं तो हमारा आता है एक हज़ार बयालीस रुपये। दोस्तों एक छड़ खरीद के तो हम अपना घर नहीं बनवा सकते हैं, जाहिर सी बात है हम बंडल से ही घर बनाने के लिए छड़ वगैरह खरीदते हैं। तो एक बंडल का रेट मैं आपको बता देता हूँ। एक बंडल का पहले वजन था छप्पन किलो आठ सौ अट्ठासी ग्राम, ठीक है, रेट चल रहा है पचपन का। हमारा टोटल अमाउंट हो जाएगा तीन हज़ार एक सौ अट्ठाईस रुपया। एक बंडल यानी कि तीन sariya, कितना एम एम का, 16 mm का, कितना हो जाएगा तीन हज़ार एक सौ अट्ठाईस रुपया हमको चुकाना होगा एक बंडल का। दोस्तों इसी तरह से आप जो है वो एक बंडल का निकाल लिए। अब 100 किलो का कोई पूछेगा तो किस तरह से वजन निकालना है वो मैंने बता दिया है, किस तरह से रेट लगाना है वो भी मैंने सिखा दिया आपको, किस तरह से एक बंडल का निकालना है, एक मीटर का निकालना है और पूरे सरिये का निकालना है, चाहे आप एक टन का निकालो, एक टन में दोस्तों एक हज़ार किलो होता है, ठीक है। तो आप कोई भी कैलकुलेशन रहे आप कर सकते हैं, क्योंकि आपने पूरा है, आपको पूरा जानकारी मिला है। और कोई दिक्कत है दोस्तों अभी भी तो आप जो है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। सिविल से रिलेटेड भी कोई भी घर द्वार बनवा रहे हैं, कोई भी चीज़ का आपको जानकारी चाहिए, आप हमारे चैनल पे आइए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट डालिए, आपको आंसर मिल जाएगा। तो फिर मिलते हैं, धन्यवाद दोस्तों।